दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका Namaste India news में। मैं हूं आपका दोस्त नवीन शर्मा। हम बात करें मौसम विभाग के लेटेस्ट अपडेट की। दोस्तों, मौसम विभाग ने लेटेस्ट तो ताज़ा अपडेट जारी कर दिया है। अपडेट जारी हुआ है मानसून को लेकर। बहुत ही अच्छी खबर है दोस्तों आपके लिए। भारत में मानसून ने दस्तक दे दी है, जिसका सभी को इंतजार था और यह खुशखबरी है बड़ी और बड़ी खबर है, बड़ा अपडेट है। ये जान लेते हैं इसको विस्तार से कि कहाँ तक है मानसून और किन किन क्षेत्रों में पहुंचेगा लेट। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहूँगा, आपने अभी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें, वो बेल आइकन दबाएं जिससे अपडेट रहें आप देश की सभी कैटेगरी के अपडेट एवं अलर्ट खबरों से। दोस्तों, केरल में भारी बारिश के साथ मानसून की शानदार एंट्री, उत्तर भारत को करना होगा अभी इंतजार। दोस्तों, मानसून ने आखिरकार केरल में दस्तक दे दी है। वहीं आठ दिन की देरी से केरल पहुंचे मानसून के बाद यहां के तटीय इलाकों में बारिश शुरू हो चुकी है। मौसम विभाग के अधिकारियों के मुताबिक केरल के कई हिस्सों में बारिश हो रही है। यह खबर देश के लिए अच्छी है क्योंकि बड़ा हिस्सा कृषि संकट से जूझ रहा है। साथ ही देश में पानी को लेकर हाहाकार मचा हुआ है। पश्चिमी और दक्षिणी भारत में जलाशयों के जलस्तर निम्न स्तर तक चले गए हैं। अधिकांश ग्रामीण भारत चार महीनों के मानसून के मौसम पर निर्भर करते हैं, जिसमें वार्षिक वर्षा का पिचहत्तर प्रतिशत हिस्सा होता है। एक अच्छे मानसून का अर्थव्यवस्था पर सीधा प्रभाव पड़ता है क्योंकि कृषि भारत की जीडीपी में प्रमुख योगदान देती है। इससे पहले मौसम विभाग ने कहा था कि केरल में मानसून 6 जून को पहुंचेगा और वहीं मौसम पूर्वानुमान लगाने वाली प्राइवेट एजेंसी स्काईमेट ने जानकारी दी थी कि मानसून इस बार 4 जून को दस्तक देगा। आमतौर पर केरल में मानसून शुरू होने की तारीख 1 जून रहती है, परंतु फिर, फिर मौसम विभाग ने अनुमान बदला था और 8 जून बताया था, जो कि 8 जून को मानसून पहुंच चुका है केरल तट पर। कई जगह तापमान फिर भी 50 पार। दोस्तों, उत्तर भारत की बात करें तो मध्य भारत और दक्षिण भारत के कुछ हिस्सों में 45 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान दर्ज किया गया। वहीं राजस्थान के कुछ हिस्सों में पारा 50 डिग्री से भी अधिक हो गया है, जहां लोगों की मौतें भी हो रही है बड़े टेम्परेचर के कारण। साथ ही दिल्ली की बात करें तो यहाँ पर मानसून दो से तीन दिन की देरी से पहुँच सकता है। शहर में सामान्य मानसून रहने की संभावनाएं है। उत्तर पश्चिम भारत में भी सामान्य मानसून रहने की संभावना है। उत्तर भारत में पड़ रही भीषण गर्मी के कारण पानी की किल्लत भी हो गई है। राजस्थान के रेतीले इलाके में तो जीना दुश्वार हो गया है। चूरू में पारा पचास डिग्री के निशान को पार कर गया है, वहीं इक्यावन तक पहुंच चुका है। राजस्थान के ही जोधपुर में तमाम जलाशय सूख चुके हैं। ग्रामीण इलाकों में पानी का संकट है और गहरा गया है। जून के महीने में शहर का औसतन अधिकतम तापमान सैंतालीस दशमलव सात डिग्री तक दर्ज किया गया। यानी कि दोस्तों, पूरे भारत में मची हुई है पानी को लेकर, जल संकट को लेकर और गर्मी को लेकर हाहाकार। इस बीच अच्छी खबर आई है, मानसून की भारत में दस्तक दे चुका है केरल तट पर मानसून और वहां हो रही है फिलहाल भारी बारिश। तो बने रहे Namaste India news के साथ। देश की और मानसून की पल पल की बड़ी अपडेट खबरों को तुरंत प्राप्त करने के लिए वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि सब लोग जान सके इस बड़ी और खुशखबरी को और सावधान सतर्क रह सके। इस वीडियो में इतना ही, फिर आपके लिए उपस्थित होंगे जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। Namaste india.